नमस्कार साथियों। भाई, जो आदमी की पहचान है वो उसके विचारों से होती है। आदमी की जो पहचान है वो जाति से कभी नहीं होती। और मैं इन चीज़ों को कभी सोचती हूँ तो मुझे मुझे जो है वो बड़ा अचरज होता है, क्योंकि मैंने कभी भी परशुराम जी को ब्राह्मणों से जोड़ के नहीं देखा, मैंने बाबा साहब अंबेडकर को किसी एक स्पेशल कास्टिज्म से नहीं जोड़ के देखा, मैंने छोटू राम जी को कभी कास्टिज्म से नहीं जोड़ के रखा। और मेरे घर में एक हमेशा ऐसा सा माहौल रहता है कि मैं कभी भी किसी भी कार्यक्रम में जाती हूँ और मुझे वहाँ लोग, देखिए मैं खुश नसीब मानती हूँ खुद को कि लोगों ने मुझे अंबेडकर रत्न अवार्ड से सम्मानित किया, सावित्रीबाई फूले रत्न से सम्मानित किया, चौधरी छोटू राम जी, आप मतलब मेरे घर का सीक्वेंस मैंने ऐसा बना के रखा है, यदि मैं बाबा साहब की फोटो लगाती हूँ तो साथ में छोटू राम जी रहते हैं, आप देख भी सकते हैं। और इन चीज़ों पर हम जब सोचने लगते हैं ना तो बड़ा अचरज होता है कि हमारे देश के लोगों ने और जिन लोगों ने एकजुट होकर के जो लड़ाई लड़ी थी, उस लड़ाई को आज हमने कास्टिज्म में बांट दिया है, उस विचारधारा को आज हमने कास्टिज्म में बांट दिया है। आखिर कब तक हम इन चीज़ों को सहते रहेंगे? मेरे घर में आस्था भी है, मेरे घर में वो लोग भी हैं जो पूजा पाठ से थोड़ा सा कटते हैं, और मेरे घर में वो लोग भी हैं जो पूजा पाठ के प्रति बिल्कुल समर्पित हैं। मेरे घर में वो भी हैं जो देशभक्तों को अपना आइडियल मानते हैं, और मेरे घर में वो भी है जो सब कुछ भगवान को मानते हैं। कहने का मतलब इतना सा है कि हमारे विचारों के अंदर कहीं ना कहीं वो हो सकता है, मतभेद हो सकता है, लेकिन हमारे मन के अंदर जो आपसी भेद है वो नहीं होना चाहिए। इन चीज़ों पर हम बार बार सोचते हैं, देखते हैं कि काश आ, हमने यदि ये चीज़ें मैंने देखी है, अगर हमारे किसी एक प्रॉपर मोहल्ले में, यदि हमारे मोहल्ले में कार्यक्रम हो रहा है तो वहाँ सारे हमारे मोहल्ले के सारे हमारी कास्ट के आएंगे, यदि दूसरे मोहल्ले में हो रहा है तो। लेकिन मेरा हमेशा से ये रहा है, चाहे कोई भी कास्ट, चाहे कोई भी मोहल्ला कार्यक्रम करवाए, यदि वो कार्यक्रम मुझे अच्छा लगता है तो मैं पहुंचती हूँ, चाहे किसी भी मोहल्ले का हो। यदि कोई हमें मान सम्मान के साथ बुलाता है तो हमारा जाना परम दायित्व भी है, हमारा फर्ज भी है। आखिर कब तक हम इस कास्टिज्म की लड़ाई में जो है वो लड़ते रहेंगे, और आखिर कब तक हम देश के उन लोगों को बांटते रहेंगे? हो सकता है आज मेरे देश के अंदर हिमा दास जैसी बेटियां हुई है जो मेडल्स लेके आई हैं, हम उसको कास्ट से जोड़ के देखें तो अच्छी बात नहीं है। हमारे देश के अंदर गीता फोगाट जैसी बहनें भी हुई हैं जो मेडल्स लेके आई हैं, हम उनको भी किसी प्रॉपर कास्ट से जोड़ करके देखते हैं तो वो गलत है। मेरे ख्याल से हमारी जो कास्ट है वो सिर्फ एक है, हम हिंदुस्तानी हैं, हम भारतवासी हैं और हम इंसान हैं।
खैर वो तो सामाजिक रूप से जब ये बातें आती है, जब ये मुद्दे उठते हैं, तो बहुत सारे मुद्दों को तूल पकड़ाया जाता है कि उसने ऐसा कर दिया तो क्यों किया, वो इस काम में उसको आगे किया गया तो वो उसके लायक नहीं था, एक उस कास्ट के बच्चे को ये पदवी क्यों दे दी गई। मेरे ख्याल से जिस दिन ये चीज़ें ख़त्म हो जाएगी, जिस दिन हम चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, दादा बाबा साहब अम्बेडकर और छोटू राम चौधरी छोटू राम जी, स्वामी विवेकानंद जी, उनके विचारों को फॉलो करेंगे, हमारे देश के अंदर सीखने को हम धर्म से भी बहुत कुछ सीख सकते हैं, सीखने को हम हमारी आज़ादी की लड़ाई से बहुत कुछ सीखते हैं, लेकिन हम सीखना ही नहीं चाहते। हम तो जिस घर में पैदा हो गए उसी घर में, जब बच्चा मान लिया हिंदू परिवार में पैदा हुआ है तो उसकी माँ बड़े जोरों शोरों से हिंदू धर्म के आ, मतलब जो भी हमारे ये मान के चलिए देवी देवता हुए हैं उनके सामने मत्था टिकवाना, हाथ जोड़ना, वो चलेगा। बच्चे को यही नहीं पता कि वो मुस्लिम फैमिली में आया है, वो हिंदू फैमिली में आया है, सिख में आया है या ईसाई में आया है। हम बचपन से उसको ढालना शुरू कर देते हैं। यदि हम बचपन से ही बच्चे को ये सिखाएं कि हमारे जो वाकई में हमें जो शक्ति प्रदान करते हैं वो वो लोग हैं जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई में अपना योगदान दिया है और जिनके विचारों को सीख करके, जिन विचारों को अपना करके हम आगे की तरफ जा सकते हैं और देश को एक उन्नति के मार्ग पर ले जा सकते हैं। लेकिन इन छोटी छोटी बातों को हम सीखना ही नहीं चाहते, इन छोटी छोटी बातों को हम फॉलो ही नहीं करना चाहते। यदि इन चीज़ों के बीच में मान लिया मेरी विचारधारा कुछ है, आपकी विचारधारा कुछ है, लेकिन हमारा जो मोटो है वो एक है। हमें जो काम करना है अन्याय के खिलाफ लड़ना है, हमें जो काम करना है देश हित के काम करनी है, समाज हित के काम करनी है, तो ही इस देश के अंदर जो व्यवस्था है वो मेरे ख्याल से अच्छी रह सकती है। जिस दिन तक आ, मैंने बहुत सारे मामले देखे, आ, कभी अंबेडकर साहब की मूर्ति को उखाड़ दिया जाता है, कभी छोटू राम जी की मूर्ति को उखाड़ दिया जाता है, कभी पृथ्वीराज चौहान जी की मूर्ति को उखाड़ दिया जाता है, तो कभी परशुराम जी पर दंगे फसाद होते देखे हैं। लेकिन इन चीज़ों के बीच में हम यदि थोड़ा सा तालमेल बैठाने की कोशिश करें तो इन चीज़ों के लिए जिम्मेदार हम खुद हैं। हमने अपने बच्चों को ये सिखाया है कि बेटा हम यदि जाट हैं तो हमारा मसीहा छोटू राम जी है, हम यदि ब्राह्मण हैं तो हमारा मसीहा परशुराम जी है, और हम यदि किसी दूसरी कास्ट से आते हैं तो हमारा मसीहा बाबा साहेब अम्बेडकर है। अरे मैं ये कहती हूँ कि हमारे मसीहा, मैंने जाट फैमिली में जन्म जरूर लिया है, लेकिन हमारा मसीहा चौधरी छोटू राम जी भी है, अंबेडकर जी भी है, परशुराम जी भी है, चंद्रशेखर आजाद भी है, स्वामी विवेकानंद जी भी है, जिसने विदेशों में जाकर के हमारे देश का डंका बजवाया था। और इन चीजों पर जब हम सोचते हैं, शुरुआत करते हैं, हमने यदि किसी भी इंसान की कभी मदद की है या किसी इंसान से मदद ली है तो हमने ये नहीं देखा कि उसकी कास्ट क्या है। मुसीबत में काम आने वाला हर इंसान अपना होता है। कास्टिज्म में मत जोड़ो और कास्टिज्म को मत देखो। हम जब संघर्ष करते हैं, उस संघर्ष के अंदर हम ये नहीं देखते, अरे आप उस चीज से अंदाजा लगाओ, जब हमारा देश आजाद हुआ, एक कमेटी गठित की गई, उसमें सभी कास्ट के लोग थे। यदि हम उन मुद्दों को तूल पकड़ाने लगे, उन मुद्दों के ऊपर जाने लगे कि मैं चौधरी हूं और तू फला कास्ट से है तो, तो कुछ नहीं है, तो ये गलत होगा मेरे ख्याल से। मेरा आ, सीधा सा मकसद यहाँ किसी कास्ट को टारगेट करना नहीं है। मेरा मकसद यहाँ किसी व्यक्ति विशेष की तरफ इशारा करना नहीं है। मेरा मकसद यहाँ किसी, मैं कहूँगी कि एक प्रॉपर मुद्दे के ऊपर बात करना नहीं है। मैं ऑल ओवर जब देखती हूँ और जब मैं महसूस करती हूँ कि मेरे देश में हो क्या रहा है, यदि हम भगत सिंह की जेल डायरी पढ़ते हैं तो उसके अंदर हमें ये महसूस होता है कि कितने संघर्षों को पार किया है एक बाईस तेईस साल के लड़के ने। यदि हम बाबा साहब के साहब को पढ़ते हैं तो हम ये देखते हैं कि कितना संघर्ष किया है उसने एक दलित से उठ करके एक देशभक्त, एक भारत का संविधान लिखने में, एक भारत का संविधान बनाने में। यदि मैं छोटू राम को पढ़ती हूँ तो मुझे ये लगता है कि किसानों के लिए यदि किसी ने आवाज उठाई है तो वो छोटू राम जी है। जिस एक जिस कैटेगरी के पास कोई आवाज नहीं थी, उसकी आवाज बनकर के छोटू राम जी आए थे। और मैं ये चाहती हूँ कि यदि देश के अंदर दिल्ली के, दिल्ली का कब्जा छुड़वाने में यदि किसी ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है तो वो हमारे भारतीय राजा महाराजा हुए हैं, जिसने इस देश को पहले मुगलों से आजाद करवाया, कभी गुलाम नहीं बनने दिया। इस देश के अंदर ऐसे ऐसे लोग हुए हैं जिसने इस देश के लिए सोचा, ना कि कास्टिज्म के लिए सोचा। पृथ्वीराज चौहान की जब मैं बात करती हूँ तो यदि हम उनको किसी कास्टिज्म से जोड़ने लग जाए, ये अच्छी बातें नहीं है। और कभी भी एक राजा होता था और उस राजा के महल में अलग-अलग कास्ट, कास्ट के लोग काम करते थे। हमने जो जाति प्रथा बना रखी है, अलग-अलग जातियों के लोग काम करते थे। कभी उनको ये संबोधित नहीं किया गया, कभी उनको ये एहसास नहीं करवाया गया तुम दलित हो। और मेरे ख्याल से आज के समाज का जब आईना मैं देखती हूँ, आज के समाज को जब मैं देखती हूँ, तो मुझे यही महसूस होता है कि आज दलितों में एक महिला और दलित है, कमजोरों में एक महिला और कमजोर है। आज मेरे देश की वो स्थिति है जो सहता है उसके ऊपर अत्याचार किए जाते हैं और जो कहता है उसको लोग कहने की हिम्मत नहीं रखते। इसीलिए यदि हमारे देश के अंदर किसी को ऊपर उठाना है तो वो नारी शक्ति को उठाइए, कास्टिज्म को मत उठाइए। यदि मुद्दों को तूल पकड़ाना है तो आप मुद्दा लीजिए दहेज प्रथा का कि इस देश में नहीं आने देंगे, भ्रूण हत्या का इस देश में पैदा नहीं होने देंगे, इस देश के अंदर हम महिलाओं के ऊपर हो रहे अत्याचार को हम कम करेंगे। इस देश के अंदर जहां भी अन्याय दिखेगा हम खड़े होंगे। अगर तूल पकड़ाना है तो इन मुद्दों को पकड़ाइए। किसी भी गांव के अंदर, किसी भी शहर के अंदर किस कोई एक कास्ट काम नहीं चला सकती। और मैं तो परमपिता परमात्मा से उस दिन की कामना कर रही हूँ और उस दिन का इंतजार कर रही हूँ जिस दिन हमारे देश में संविधान कानून बनाने वाले ऐसे लोग आएंगे जो कहेंगे इस देश में कोई जाति प्रथा नहीं है, इस देश में सिर्फ एक ही जाति है, वो है इंसानियत, वो है भारतीयता, वो है हिंदुस्तानी। हम सब हैं, हम सब भारतवासी हैं। वो दिन जिस दिन होगा, मेरे ख्याल में एक चमत्कार होगा। बातें बहुत करनी थी और इन बातों के ऊपर यदि हम ध्यान दिया जाए हमें, तो मेरे ख्याल से हम जब सोच विचार करते हैं और जब इन चीज़ों के बारे में सोचते हैं, एक बहुत बड़ा एजेंडा ये हो सकता है इनके खिलाफ आवाज़ उठाने का। आज मैंने इन चीज़ों को देखा है कि जाति प्रथा किस तरीके से खून खराबे तक पहुंच जाती है, जान तक ले लेती है, बहुत सारे बच्चों का जो भविष्य है वो खराब कर सकती है। तो इन चीज़ों के ऊपर विचार कीजिए और अपनी जो सोच है उसे मैं कहूँगी कि थोड़ा सा विस्तृत कीजिए, उसको लिमिट में मत, उसकी जो सीमित है उसको सीमित दायरे में मत खड़ा कीजिए। मेरे ख्याल से मेरी बातें यदि आपने आपको अच्छी लगी हो तो कुछ न कुछ ग्रहण करने की कोशिश कीजिए, यदि बुरी लगी हो तो बेशक छोड़ दीजिए। जय हिंद, जय भारत।